अस्सलाम वालेकुम ये देखें सिलिकॉन सीलेंट से नीचे मैंने शीट बिछाई है और इसको मैंने फिक्सिंग कर दिया, इसको लॉक कर दिया है और बीच में अब मैंने वुड लॉक रखना है या वुड रखनी है या जिस तरह से भी चीज़ों को लेके चलेंगे, इस तरह से करके इसके ऊपर वर्किंग करके और उसके बाद इसको आप with the help of hammer आप इसको पुश बैक करेंगे तो ये आराम से उतर जाएगा। ये बहुत पतला सा फ्रेम होता है वुड का। वुड भी नहीं कहेंगे इसको मतलब फट्टी सी होती है। ये आपको आइडिया हो जाएगा कि ये बहुत हल्की सी भट्टी होती है। इसको मैं लगाती हूँ और मैं अब आपको ये देखें। हैमर होती है। हैमर की मदद से इसको पुश बैक करना है। जब आपने टॉप कोट दे दिया, काम कर लिया, सारा कुछ इस तरह से ये देखें। थोड़ा मेहनत का काम है डेफिनेटली मगर ये कि ये अलग हो जाता है। मैंने बीच में ना टेप भी लगा ली थी। उसकी टेप इसलिए लगाई थी कि वो ज़रा आसानी रहे उसको करने के लिए, जब आप उसको अलग करो तो। ये देखें ये देखें, अभी तो एक साइड हुई है। अब ये दूसरी तरफ़ हम आए। मेहनत तो बड़ी दरकार है, बहुत स्ट्रगल है। ये बज़ाहिर देखने में लगता है कि रेज़न वर्क दो मिनट, तीन मिनट की वीडियो है, मगर इसके पीछे कई एक फ़ाइनल प्रोडक्ट को आने में बहुत टाइम लगता है। कम अज़ कम ये वन वीक इसको नीडेड था कि मैंने इसको सारी इसके ऊपर स्ट्रगल की। अभी मैं आपको दिखाती हूँ इसके इस तरह से ये देखें, अब फाइनली वो अलग हो गई। अब फिर साइड से सैंडिंग करनी है, जो मैंने क्लास में तरीका बताया आप लोगों को प्रोडक्ट्स की फिनिशिंग के लिए। सैंडिंग करके तो फिर फ्रेम मैंने इस तरह का बनाया था कि उसके ऊपर बस सिर्फ रखना था ताकि आप सबको आसानी रहे। उसमें फिर फ़िक्स करने की टेंशन नहीं होती ना, अगर आपने किसी को भेजना है। अब ये मेरा जिस तरह लाहौर गया था।